दोस्तों, पिछले हफ्ते हमने मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने डिस्कस किया था कि वो कौन से स्मॉल कैप, मिड कैप और ELSS category के Mutual Fund है जिनमें से आपको निकल जाना चाहिए क्योंकि वो लॉन्ग टर्म में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहे थे। आज दोस्तों मैं बात करने वाला हूं लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप फंड की कैटेगरी के वो Mutual funds के बारे में जो अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहे। मैं इन दोनों कैटेगरी से तीन-तीन Mutual funds के बारे में बात करूंगा। हालांकि और भी काफ़ी सारे फंड्स हैं इन दोनों कैटेगरीज में जो अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं कोशिश करता हूं उन Mutual funds को कवर करने की जिनका एसेट अंडर मैनेजमेंट भी बहुत ज़्यादा है और उनका परफॉर्मेंस भी अच्छा नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि जिनका एसेट अंडर मैनेजमेंट ज़्यादा है उसमें ज़्यादा लोग फंसे होंगे उन लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप फंड्स में, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की इस वीडियो से मदद हो पाएगी। तो आइए दोस्तों क्विकली हम देख लेते हैं वो कौन से फंड्स हैं जो परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं लार्ज कैप और फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में। तो दोस्तों सबसे पहले अगर मैं लार्ज कैप कैटेगरी के Mutual funds की बात करता हूं तो सबसे पहला फंड जिस पे मैं बात करूंगा वो है ICICI का प्रूडेंशियल ब्लू। तो दोस्तों सबसे पहले अगर मैं लार्ज कैप कैटेगरी के फंड्स की बात करता हूं तो सबसे पहला फंड है Icici prudential blue chip fund. अगर मैं इसकी तीन साल की रोलिंग रिटर्न की यहाँ पर परफॉर्मेंस देखता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पिछले कई सालों में यहाँ पर आप अगर देखेंगे ये रोलिंग रिटर्न में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। आप लगातार देखेंगे, अगर मैं तीन सालों से पीछे तक देख रहा हूँ इसके तीन साल की रोलिंग रिटर्न, तो ये Mutual Fund अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है और मार्जिन भी अच्छा खासा है, एक दो परसेंट से ज़्यादा का मार्जिन है, जिससे ये अपने बेंचमार्क निफ्टी हंड्रेड को बीट नहीं कर पा रहा है। अब दोस्तों दूसरी चीज़ जो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ वो है इसके एक्सपेंस रेशो। यहाँ पर आप देखिए कि इतनी खराब रिटर्न्स देने के बावजूद तीन सालों की रोलिंग रिटर्न्स में ये अपने बेंचमार्क को भी बीट नहीं कर पा रहे, उसके बावजूद जो इसकी एक्सपेंस रेशो है वो वन परसेंट से ज़्यादा की एक्सपेंस रेशो है। और यहाँ पर आप इसकी एसेट अंडर मैनेजमेंट देखिए, तीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का ये एसेट अंडर मैनेजमेंट हैंडल कर रहा है। तो दोस्तों एक लार्ज कैप फंड की अगर एक्सपेंस रेशो वन परसेंट जितनी है या वन परसेंट से ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंस रेशो ऐसे Mutual Fund आपसे चार्ज कर रहे हैं और मुझे लगता है कि आपको जल्दी से जल्दी ऐसे Mutual Fund से निकल जाना चाहिए। एसेट अंडर मैनेजमेंट इनका अच्छा खासा है तीस हज़ार करोड़ का, तो मुझे लगता है कि ये एक्सपेंस रेशो अगर अपनी पॉइंट फाइव, पॉइंट सिक्स परसेंट भी रखते तो भी एक अच्छा इनको पैसा मिल जाएगा, लेकिन उसके बावजूद ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंस रेशो चार्ज कर रहे हैं और इस वजह से ये यहाँ पर बेंचमार्क को भी बीट नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर आप ऐसे किसी Mutual Fund में बने हुए हैं तो मेरे हिसाब से आपको यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। दूसरा फंड जिस पे दोस्तों मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ वो है Hdfc top 100 fund. यहाँ पर भी अगर मैं तीन सालों की इसकी रोलिंग रिटर्न्स देखता हूँ तीन सालों तक, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किसी भी पीरियड में पिछले तीन सालों की रोलिंग रिटर्न में ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है और काफ़ी अच्छा खासा डिफरेंस आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप करंटली भी देखेंगे तीन सालों की रोलिंग रिटर्न तो इसके बेंचमार्क ने लगभग 21 परसेंट की रिटर्न जनरेट की है, लेकिन इस फंड ने सिर्फ 17 परसेंट के आसपास की रिटर्न यहाँ पर जनरेट की है। तो काफ़ी ख़राब रिटर्न ये फंड जनरेट कर रहा है लगातार। अगर हम पिछले तीन सालों तक की भी यहाँ पर रोलिंग रिटर्न देख रहे हैं, अब आप यहाँ पर देखिए दिसंबर 16 से अगर हम दिसंबर 19 तक की भी रिटर्न यहाँ पर देख रहे हैं तो वहाँ पर भी ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था। उसके बाद भी अगर कोई इन्वेस्टर 2019 से यहाँ पर बना हुआ है तो भी ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। हालांकि ये फंड में अगर आपने एक साल पहले पैसा लगाया होगा तो एक साल में ये अच्छी रिटर्न दे रहा है, तो ऐसे अच्छे मौके होते हैं इन खराब फंड से निकलने के। अब यहाँ पर भी मैं आपको एक चीज़ दोबारा यहाँ पर नोट करवाऊंगा कि आप एक्सपेंस रेशो देखिए इस फंड का 1.15 परसेंट की एक्सपेंस रेशो ये फंड आपसे चार्ज कर रहा है। काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंस रेशो है ये आज के सिनेरियो में, जो काफ़ी लगातार जो Mutual funds हैं एक्सिस, कैनरा रोबेको जैसे जो point five, point six percent expense ratio charge कर रहे हैं, उसके कंपेरिजन में ये फंड्स आज भी इतना ज़्यादा एक्सपेंस रेशो चार्ज कर रहे हैं। और एसेट अंडर मैनेजमेंट आप यहाँ पर भी देखेंगे तो अच्छा खासा एसेट अंडर मैनेजमेंट है 21,000 करोड़ से ज़्यादा का। तो 21,000 करोड़ के एसेट अंडर मैनेजमेंट के लिए 1.15% एक्सपेंस रेशो चार्ज करना और पिछले तीन सालों की रोलिंग रिटर्न में अपने बेंचमार्क को भी बीट ना कर पाना, ये काफ़ी अच्छे रीज़न है आप लोगों के लिए एक अपना प्रॉफिट यहाँ पर बुक करने का। तो अच्छी बात यहाँ पर आपके लिए ये भी है कि पिछले एक सालों में थोड़ी रिटर्न्स इनकी ठीक हुई है, तो आपके पास अच्छा मौका होगा यहाँ से निकलने का। तीसरा फंड दोस्तों लार्ज कैप कैटेगरी में ABSL frontline equity fund. तो यहाँ पर अगर हम इस फंड की भी तीन सालों की रोलिंग रिटर्न्स पे बात करें तो आप देख सकते हैं ये फंड भी अपने बेंचमार्क को लगातार अंडर परफॉर्म कर रहा है। आप अगर देखेंगे यहाँ पर कोई भी ये अपने पीरियड में अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। आप यहाँ पर देखेंगे कि तीन सालों की अगर हम रोलिंग रिटर्न पे यहाँ पर बात करते हैं तो ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। अगर अगर हम यहाँ पर एक साल का पीरियड लेकर चलते हैं तो अगर दोस्तों हम एक साल के पीरियड में यहाँ पर इसकी रिटर्न देखते हैं तो एक साल में में ये अपने बेंचमार्क को स्लाइटली बेटर यहाँ पर परफॉर्म कर रहा है। तो मुझे लगता है ऐसे फंड में एक अच्छा मौका है आपके पास कि ये फंड एक साल से अपने बेंचमार्क के आसपास की रिटर्न जनरेट कर रहा है और आप एक अपना अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अब लॉन्ग टर्म में इस फंड का स्कोप क्यों नहीं है, वही रीजन है यहाँ पर। एक्सपेंस रेशो आप देखिए बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेंस रेशो है, 1.06% की एक्सपेंस रेशो है। एसेट अंडर मैनेजमेंट आप देखिए बाईस हज़ार करोड़ से ज़्यादा का एसेट अंडर मैनेजमेंट है। तो अगर दोस्तों किसी फंड का इतना ज़्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट और उसके बावजूद वो इतनी हायर एक्सपेंस रेशो आप लोगों से चार्ज कर रहा है, तो मुझे लगता है कि शॉर्ट टर्म में अगर वो फंड अपने बेंचमार्क को बीट भी कर पा रहा है तो ये आपके पास एक अच्छा मौका है ऐसे फंड से निकलने का। इसके अलावा भी दोस्तों काफ़ी सारे फंड है। बेसिकली जो लार्ज कैप कैटेगरी है उस पर मैंने आपको अलग अलग टाइम पर यह भी बताया है कि दो तीन फंड्स ही हैं जो लॉन्ग टर्म में अपने बेंचमार्क को बीट कर पाए हैं लार्ज कैप कैटेगरी में।
जैसे कि Axis blue chip, Canara Robeco, Mirae asset large cap, उसके अलावा कोटक ब्लू चिप भी यहाँ पर ठीक ठाक परफॉर्म कर रहा है। उसके अलावा मोस्टली जितने भी फंड्स हैं, एक्टिव फंड्स हैं जो लार्ज कैप कैटेगरी में है, वो अपने बेंचमार्क को लॉन्ग टर्म में यानी कि पाँच सालों के पीरियड में बीट नहीं कर पा रहे हैं। तो आप एक बार ही अपने लार्ज कैप का पोर्टफोलियो जरूर रिव्यू कर लें। अगर आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट करते हैं तो आप एक बार जरूर देख लें जाकर कि आपका जो म्यूचुअल फंड है वो क्या अपने बेंचमार्क को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। अब दोस्तों अगर हम फ्लेक्सी कैप कैटेगरी की बात करते हैं तो ये एक ऐसी कैटेगरी मुझे लगती है कि जो आपको अपने पोर्टफोलियो में जरूर रखनी चाहिए, लेकिन वहां पर भी आपके पास बहुत जरूरी हो जाता है कि जो भी फंड आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं वो अपने बेंचमार्क को एटलीस्ट बीट कर पाए। तो सबसे पहला फंड जिस पे मैं बात करूंगा वो है कोटक फ्लेक्सी कैप फंड। अगर मैं इसकी एक साल की रिटर्न पे बात करता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं एक साल में ये अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा है। अगर मैं एक साल की रोलिंग रिटर्न यहाँ पर देख रहा हूं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 56% के आसपास की रिटर्न दी है और इस फंड ने 52% की रिटर्न दी है। वहीं दोस्तों अगर हम तीन सालों के पीरियड में, तीन सालों के रोलिंग रिटर्न के पीरियड में इसकी यहाँ पर रिटर्न्स देखते हैं तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये तीन सालों के रोलिंग रिटर्न में भी अपने बेंचमार्क को यहाँ पर बीट नहीं कर पा रहा है। लगभग एक परसेंट सवा परसेंट के आसपास की कम रिटर्न आप यहाँ पर देख सकते हैं और कंसिस्टेंटली ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। अगर एक छोटा मोटा पीरियड होता है जिसमें ये अपने बेंचमार्क को बीट ना कर पाए तो भी हम उसको समझ सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम इस फंड की अभी एसेट अंडर मैनेजमेंट पे बात करते हैं तो 38,000 करोड़ से ज्यादा का एसेट अंडर मैनेजमेंट इसका हो चुका है। बहुत ही ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट है। शायद ये भी एक वन ऑफ द रीजन है जिसकी वजह से ये अभी अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है। एक्सपेंस रेशो हालांकि इसकी काफी लिमिटेड है, काफी अच्छी एक्सपेंस रेशो है, लेकिन एसेट अंडर मैनेजमेंट इसका बहुत ज्यादा अभी हो चुका है। I think flexi cap category में सबसे ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट अभी कोटक फ्लेक्सी कैप का ही चल रहा है। तो इतना ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट ये फंड अभी हैंडल नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से ये अपने बेंचमार्क को बीट यहाँ पर नहीं कर पा रहा है। अब दोस्तों दूसरा फंड फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में आ जाता है H D F C flexi cap fund. इसकी भी अगर हम तीन सालों की रोलिंग रिटर्न यहाँ पर देखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये फंड भी तीन सालों की रोलिंग रिटर्न में पिछले कई टाइम पे अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा है। आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ये कंप्लीट अंडर परफॉर्मेंस दिख रहा है काफी लंबे टाइम में। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ तो आप देख सकते हैं किसी पीरियड में तो माइनस पांच परसेंट तक की यहाँ पर गैप आपको देखने को मिल रहा है इसके बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी 500 और इस फंड के बीच। तो काफी ज्यादा अंडर परफॉर्मेंस रही है, लॉन्ग टर्म की अंडर परफॉर्मेंस है। शॉर्ट टर्म में दो, दोस्तों देखिए ये मैं आपको खुद ही बोलता हुआ आता हूं कि अगर 6-8 महीने की अंडर परफॉर्मेंस है तो आप उसको इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से किसी भी उसको देखना चाहिए। लेकिन अगर आप 3 सालों के रोलिंग रिटर्न को देख रहे हैं और पिछले 3 सालों तक उसको फॉलो अप कर रहे हैं, उसमें भी वो अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा है, तो मुझे लगता है कि एक अच्छा टाइम है आपके पास कि टाइमली आप प्रॉफिट बुक करके ऐसे फंड से निकल जाएं। अब दोस्तों अगर मैं इस फंड की भी एसेट अंडर मैनेजमेंट और एक्सपेंस रेशियो पे बात करता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं एसेट अंडर मैनेजमेंट बहुत ज्यादा है, 27,000 करोड़ के आसपास।
एक्सपेंस रेशियो 1.12 परसेंट के आसपास। तो ये दोनों ही चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हैं इसकी और बेंचमार्क को भी ये कंसिस्टेंटली अपना बीट नहीं कर पा रहा है। और दोस्तों फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में तीसरा फंड है Motilal Oswal flexi cap fund. अब यहाँ पर आप इसकी अगर तीन सालों की रोलिंग रिटर्न पे यहाँ पर बात करेंगे तो आप देख सकते हैं अगर हम पिछले तीन सालों की यहाँ पर रोलिंग रिटर्न देख रहे हैं तो इस फंड ने पंद्रह परसेंट की रिटर्न दी है। वहीं इसके जो बेंचमार्क इंडेक्स है निफ्टी फाइव ने ट्वेंटी वन परसेंट की रिटर्न दी है, यानी कि छह परसेंट से इसने कम रिटर्न दिया है अपने बेंचमार्क से। और अगर आप थोड़ा पीछे यहाँ पर चलते हैं तो आप देख सकते हैं चार परसेंट पाँच परसेंट की ऑन एन एवरेज यहाँ पर गैप दिख रहा है इसके परफॉर्मेंस में और इसके बेंचमार्क के परफॉर्मेंस में। तो एक लॉन्ग टर्म में अगर हम देखते हैं तो काफ़ी कम ये परफॉर्म कर पा रहा है, काफ़ी खराब रिटर्न इसकी है अगर हम इसके बेंचमार्क इंडेक्स से यहाँ पर कंपेयर करते हैं। तो ये फंड भी काफ़ी कम परफॉर्म कर पा रहा है, आप देख रहे हैं। अगर आप लगातार इसकी परफॉर्मेंस यहाँ पर देखेंगे तो तीन सालों की रोलिंग रिटर्न में अगर हम पिछले तीन साल तक भी जा रहे हैं तो वहां पर भी लगातार हमें अंडर परफॉर्मेंस दिख रही है। तो ऐसा कोई भी पीरियड मुझे यहाँ पर नहीं दिख रहा है जिसमें ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा हो। तो लॉन्ग टर्म की अंडर परफॉर्मेंस यहाँ पर दिख रही है, एक दो सालों की परफॉर्मेंस नहीं है, तीन चार सालों की परफॉर्मेंस है जो अंडर परफॉर्मेंस अपने बेंचमार्क से यहाँ पर दिख रही है। और अगर मैं इसकी कुछ बेसिक डिटेल पे बात करूँ तो एसेट अंडर मैनेजमेंट इसका 12,000 करोड़ के आसपास है और एक्सपेंस रेशियो 0.89 परसेंट। तो एक्सपेंस रेशियो बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इन्वेस्टर्स के लिए यही बेटर है कि आप ऐसे फंड से निकल जाएं। हालांकि दोस्तों मैं आपको हमेशा से ये बताता आ रहा हूं कि मैं सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, तो अगर आप लोग कुछ भी डिसीजन लेते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लें। और दोस्तों अगर आपको tickertape यूज़ करना है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। मैं आपको हमेशा बोल रहा हूँ कि आपको एक छः आठ महीने साल भर में अपना जो भी Mutual Fund आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते हैं उसको रिव्यू ज़रूर करें। आप उसकी बेंचमार्क की रिटर्न से ज़रूर आप चेक करें कि उसकी एक्सपेंस रेशियो कितनी है, उसकी एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है और वो क्या अपने बेंचमार्क को कंसिस्टेंटली बीट कर पा रहा है या नहीं। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।